दोस्तों, अगर आपको हमारे चैनल से जुड़ना है तो नीचे रेड कलर का आपको सब्सक्राइब दिख रहा होगा, इस पर आप लोगों को दबाना है। उसके बाद बेल आएगी, बेल पर भी दबाना है, फिर तीन ऑप्शन दिखेंगे, ऑल वाले ऑप्शन पर दबा लेना है। बस आप चैनल से आप जुड़ गए हैं, अब हर जानकारी आपके पास हमारी पहुंच जाए।
दोस्तों, all India anganwadi news channel की आज शाम की सच्ची खबरों में आप सब भाई बहनों का स्वागत है। वीडियो को सभी भाई बहन लाइक कर दें और सबसे पहले तो आपको बता दें कि सुबह सात बजे का वीडियो, सुबह ग्यारह बजे का वीडियो और दोपहर तीन बजे का वीडियो, अगर ये तीनों वीडियो आपने नहीं देखे तो सबसे पहले उन वीडियो को जाकर के देखिए, उसके बाद शाम की खबरों को देखना, तो आप लोगों को बहुत ज्यादा मदद और मिलेगी। फिलहाल के लिए आपको बताना चाहेंगे, शाम के वीडियो में आप सबका स्वागत है। लाइक जरूर करिए, यदि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नहीं दबाया है तो वो भी कर लीजिए ताकि आपके पास जानकारियां पहुंचती रहे। इसमें भी कई लेटर हमने लगाए हैं, तो एक एक करके सारे लेटर को आप लोग देख लेना। सबसे पहला आदेश ये बलिया में डीपीओ के द्वारा जारी किया हुआ हम आपको दिखा रहे हैं, आप इसको पहले देख लीजिए। 24 नवंबर को यह निकला था और अनुपूरक पुष्टाहार योजना के अंतर्गत डब्ल्यूबीएनपी योजना एवं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अंतर्गत गेहूं और चावल इनके आवंटन तथा एसएचजी के द्वारा जो दाल कम की गई जो मात्रा है उसके वितरण, वितरण संबंधी यहां पर सूचना एक डीपीओ के द्वारा लेटर में दर्शाई गई है। तो फिलहाल आपको इसमें यह बताना चाहेंगे कि 23/11/2020 के द्वारा आंगनबाड़ी केंद्रों के लाभार्थियों को टीएचआर के अंतर्गत जैसे गेहूं है, चावल है, दाल है, इसके वितरण संबंधी जो सूचना है वो प्रत्येक दिन यानी डेली का अपना दो बजे के पहले पत्र के साथ संलग्न निर्धारित प्रारूप पर गूगल सीट पर भरते हुए हस्ताक्षर युक्त, युक्त जो है स्कैन वगैरह जो पीडीएफ है फाइल उसमें ईमेल के माध्यम से भेजा जाएगा। यह निर्देश जो है अधिकारियों को दिया गया। फिलहाल बताया जा रहा विलंब होगा तो फिर ये शिथिलता बरती जाएगी तो ये फिर बाद में स्वीकार नहीं होगा, ऐसे भी उन्होंने कहा हुआ है। फिलहाल उनका कहना यह है कि को-, यहां पर साफ साफ कि दो हज़ार तेरह के अंतर्गत आवंटित गेहूं एवं चावल जो जनपद के कोटेदारों द्वारा प्रत्येक जो है प्राप्त किए गए तथा कोटेदार से गेहूं एवं चावल एसएचजी को उपलब्ध कराए गए, एसएचजी द्वारा जो गेहूं चावल है जो कोटेदार से प्राप्त किए गए हैं वह दाल जो है क्रय की गई मात्रा तथा एसएचजी एवं आंगनबाड़ी कार्यकर्ता द्वारा संयुक्त रूप से आंगनबाड़ी केंद्रों के लाभार्थी को निर्धारित मात्रा के अनुसार गेहूं चावल दाल की वितरित की गई मात्रा से संबंधी सूचना निदेशालय को प्रत्येक दिन दो बजे बताया जा रहा दे दी। तो इसके बारे में ये लेटर आया है। तो फिलहाल देखो कुछ भी होगा, जैसे वितरण काफी जगह शुरू हो गया, मैंने कहा तीन बजे का, यदि आपने पुराने लेटर नहीं देखे हैं तो पहले आप उनको देखिए, अच्छा होगा दोपहर तीन बजे का वीडियो तो आप सब भाई बहन जरूर देख लें अगर आप उत्तर प्रदेश से हो तो आप लोगों को बहुत मदद करेगा। बाद में आप लोग समझ जाएंगे कि उसी की सूचनाओं को लेकर के आपको तमाम पोर्टलों पर जानकारी भरनी होगी, मांग पत्र देने होंगे, किसकी क्या जिम्मेदारी थी वो सब हमने समझा रखा है पिछले तीन बजे के वीडियो में। कार्यालय से देखिए एक और ये प्रपत्र है अनुपूरक पोषाहार वितरण सूचना का, जनपद का नाम जैसे इसमें बलिया को लेकर के आया है तो बलिया का पड़ा हुआ है, कोटे की दुकानों की संख्या कितनी है, आवंटित मात्रा किसकी कितनी कितनी है पूरे बलिया जिले में, तो उसकी मात्रा यहां पर दे दी गई है। कोटेदारों के द्वारा उठान की गई जो गेहूं चावल की मात्रा है वो यहां पर दर्शाई जाएगी। तो ये सब ऐसे लिख करके प्रारूप आ चुके हैं हमारे पास, ये आप देख सकते हो यहां पर। तो फिलहाल के लिए आगे चलते हैं, आपको कुछ और बताएंगे। ये अरसद अली भाई हैं, उन्होंने मोतीहारी चंपारण से एक हमें लेटर भेजा था, उनका लेटर हम पूर्व में ही दिखा चुके हैं, फिलहाल इनका ये रह गया था। आगे देख सकते हो एक ये सरकारी आदेश आप लोग देख लीजिए, ये आ रहा है सीतापुर के जो डीपीओ हैं उनके द्वारा निकला था। टीएचआर वितरण की प्रत्येक दिन जो है आधविक वगैरह जो सूचना है वो निर्धारित प्रारूप पर प्रेषित किए जाने के संबंध में आया है। तो यहां पर भी वही सब है कि यदि आप पोषाहार का वितरण करें और वितरण के दौरान क्या-क्या करना है, कौन-कौन से कार्यक्रम भी उस दिन मनाने और कैसे कैसे मनाने, किसकी किसकी कार्यक्रमों में क्या-क्या जिम्मेदारी है, पूरा विस्तार से मैंने दोपहर तीन बजे के वीडियो में दिया हुआ है। आप उसको जरूर देखें, जरूर देखें, क्योंकि वो नहीं देखोगे तो समझ में अल्ले पल्ले कुछ नहीं पड़ेगा आपके कि पोषाहार का वितरण यानी कच्चे राशन का हमें यूपी में कैसे करना है। साथ में और बहुत कुछ आपको उसी दिन मनाना होगा वितरण के दौरान ही, तो आपको पता वरना नहीं चल पाएगा। तो फिलहाल उस तीन बजे के वीडियो को मैं बार बार कह रहा हूं, जाकर के जरूर देखें चैनल पर। अगर देख लिया है तो कमेंट में लिख दीजिए कि हमने तीन बजे का वीडियो पूरा देख लिया और हमें सब पता हो गया है, तो अच्छी बात है। फिलहाल के लिए देखिए गेहूं, चावल, दाल जो भी वितरण की सूचना वगैरह होगी वो भी अपने प्रारूपों पर आपको हर जनपदों में भरनी है। जैसे अभी आपको हमने दिखाया एक जनपद का बलिया का, अब ये देखो सीतापुर का, ऐसे और भी जनपदों में सब निकल चुका था। तो जो भी आपकी गेहूं है, चावल है, दाल है, जितना आ रहा है, दूध और घी अभी नहीं मिल रहा है, तो फिलहाल जो मिल रहा है उसकी सूचना आप लोगों को अपने प्रारूपों पर भरनी होगी। डीआईए जो पोर्टल है उस पर भरनी होगी। उसके लिए लॉगिन आईडी बहुत बार मैंने बताया कैसे करें, दिक्कतें आ रही हैं कि अपना पासवर्ड क्रिएट करने में काफी लोगों से नहीं हो रहा है। तो आगे देखिए एक और ये बहन है पिंकी चौधरी, इनके वहां पर भी देखो कच्चे राशन का ऐसे वितरण हुआ, ऐसे तमाम जगह वितरण उत्तर प्रदेश में हो गए हैं। फिलहाल के लिए आगे देखिए मध्य प्रदेश से एक लेटर हमारे पास आया है, ये जरूरी है मध्य प्रदेश की बहनों, और यहां पर पच्चीस ग्यारह दो हजार बीस का ये लेटर जारी किया हुआ है। इसमें क्या लिखा हुआ है वो देख लीजिए। जितने भी मध्य प्रदेश के जिले हैं उन सबके लिए ये लेटर गया, तो पूरे मध्य प्रदेश की बहनों ध्यान दीजिए। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना जिसको हम PMMVY बोलते हैं, इसके अंतर्गत जो है हितग्राहियों के द्वितीय और तृतीय जो किस्त है उस हेतु जो है लंबित प्रकरणों को PMMVY कैश जो सॉफ्टवेयर एक है उससे हटाए जाने के संबंध में एक लेटर आया है। तो ये आप लोगों के जान के लिए जानकारी बहुत ज्यादा जरूरी है मध्य प्रदेश की बहनों। कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना अंतर्गत प्रथम प्रसव हेतु गर्भवती महिला को मातृत्व लाभ तीन किस्तों में प्रदान किया जाता है। योजना अंतर्गत जो पात्र हितग्राही हैं उनका द्वितीय किस्त हेतु गर्भावस्था के छह माह पूर्ण होने पर तथा द्वितीय किस्त बच्चे के जन्म का जो है पंजीकरण व प्रथम चक्र का टीकाकरण पूर्ण होने पर पंजीयन किए जाने का प्रावधान है। ऐसे आप लोगों को उसमें लाभ दिया जाता है। तो ये आपके लिए काम की जानकारी है। ये इसको जो आपका आईसीडीएस एक PMMVY cash software था ना, उससे हटा दिया गया है। इसमें आगे लिखा प्रत्येक प्रदेश के जो जिले हैं उनमें द्वितीय एवं तृतीय किस्त हेतु ऐसे हितग्राही जिन जिन्हें जो है गर्भपात हितग्राही अथवा शिशु की डेथ या पलायन के कारण से उन्हें द्वितीय या तृतीय किस्त की प्रविष्टि PMMVY cash software में किया जाना संभव नहीं है। ऐसे प्रकरणों को PMMVY cash software से हटाए जाने हेतु भारत सरकार द्वारा प्रावधान किया गया है, जिसका यूजर मैनुअल संलग्न कर को आपको भेजा गया है। तो इसमें लिखा है कि कृपया जिले अंतर्गत योजनाओं में लंबित ऐसे प्रकरण जिन्हें गर्भपात हितग्राही अथवा शिशु की मृत्यु या पलायन के कारण द्वितीय या तृतीय किस्त की प्रविष्टि PMMVY CAS Software में किया जाना संभव नहीं है, उसका परीक्षण कर इन हितग्राहियों से संबंधित अभिलेख जो है, यथा जैसे कि आपका मृत्यु प्रमाण पत्र है या गर्भपात का प्रमाणीकरण है, पलायन हेतु जो स्थानीय नगरीय जो निकाय है उनका प्रमाणीकरण लगेगा। परियोजना स्तर पर संधारित वो कराते हुए PMMVY CAS Software से यूजर मैनुअल में दिए गए दिशा निर्देश पृथक किया जाना सुनिश्चित कर लें। यदि योजना अधिकारी द्वारा, सॉरी बताया जा रहा, यदि परियोजना अधिकारी द्वारा अभिलेखों के अभाव एवं बिना कारण के कोई प्रकरण PMMVY CAS Software से पृथक किया जाता है एवं इस संबंध में हितग्राही द्वारा शिकायत दर्ज की जाती है तो ऐसी स्थिति में संपूर्ण उत्तरदायित्व तो संबंधित परियोजना अधिकारी का होगा। स्वाति मीणा नायक हैं, संचालक वगैरह महिला बाल विकास विभाग मध्य प्रदेश से 25 नवंबर को उन्होंने यह सूचना जारी की है PMMVY योजना के हितग्राहियों के लिए। तो ये आप सबके काफी ज्यादा काम का है। और एक बार और आपको बता दें कि ये जो आपको हमने लेटर दिखाया था सीतापुर का, उत्तर प्रदेश से डीपीओ का, ये महज इसलिए है कि जो आपका टीएचआर है वितरण हो रहा है ना, उसको प्रत्येक दिन आपकी सूचनाएं भी फीड करनी है। डीआईए पोर्टल पर भी डालना है, जो हमने बताया था लॉगिन वॉगिन कैसे करें, कई बार बताया है। काफी लोगों का हो जाता है, काफी लोगों का नहीं होता है, सर्वर की भी समस्याएं रहती हैं, काफी लोगों से पासवर्ड क्रिएट नहीं हो पा रहे, तो बहुत समस्याएं हैं। फिलहाल के लिए और एक दिखाया था अभी हमने आपको बलिया से, ये दोनों इसी उद्देश्य के साथ दिखाए गए हैं ताकि आपको पता चले कि ये वितरण के बाद भी आपको कुछ करना है। और इससे भी ज्यादा संपूर्ण जानकारी अगर कही जाए तो तीन बजे के वीडियो में हमने पूरा दे दिया है, इसीलिए शाम को इस मैटर पर ज्यादा चर्चा हम नहीं करने वाले हैं। तीन बजे का वीडियो मैं फिर एक बार कह रहा हूं, यदि नहीं देखा है तो जाकर के देखिए। तो दोस्तों आप सबको मैं लास्ट बार बोल रहा हूं कि आप अगर तीन बजे का वीडियो नहीं देखें तो जाकर के देख लीजिए, उसमें मैंने ये वाला सरकारी आदेश आपको दिखाया है जो उत्तर प्रदेश में चौबीस नवंबर को निकला था, और ये इसमें सब लिखा हुआ है, पोषण उत्सव की तिथियां आपको सब बता दी गई हैं, कैसे कैसे कार्यक्रम पोषाहार वितरण के दौरान उसी दिन मनाने होंगे, किसकी क्या जिम्मेदारी है, समय क्या रहेगा, कितने बजे से कितने बजे, सर्दियों में कितने बजे रहेगा, उसके बाकी समयों में कितने बजे रहेगा, पोषण उत्सव का आयोजन कहां पर होगा, किन किन स्थितियों में होगा, साथ ही साथ कौन कौन लोग उसमें हिस्सा लेंगे। इसके अलावा हमने बताया है कि पोषण उत्सव के जो पूर्व आपको तैयारियां क्या करनी है, समूह वालों की क्या जिम्मेदारियां हैं, आंगनबाड़ी की क्या जिम्मेदारियां और ग्राम प्रधान की क्या जिम्मेदारियां, कितना कितना पैसा आप लोगों को अपनी जेब से भरना पड़ेगा, जिसके बारे में बोला जा रहा है कि आपके खातों में बहुत पहले ही वो राशि भेज दी गई है और उस राशि से यानी भेजी गई, पूर्व में भेजी गई राशि से आप लोगों को कार्यक्रम करने हैं, उसमें पैसा भी लगेगा। तो आप लोगों को पांच तारीख को जो पोषाहार के वितरण होंगे, पांच तारीख को हर महीने की, ठीक है, पहले से निर्धारित है, नए आदेश में भी वही आया है, बाकी इसमें बहुत कुछ और बदल गया है, टोली वोली वाला सिस्टम बहुत कुछ है, तो इसीलिए मैं कह रहा हूं ये आपको हम दिखा रहे हैं एक झलक, आप इसको देख लीजिए। और बाकी पोषण उत्सव के दिन आपको और क्या करना है वो सब इसमें हमने कवर कर दिया है। दोपहर तीन बजे के वीडियो में हम आपको सिर्फ झलक दिखा रहे हैं। प्रदर्शन काउंटर भी बनाए जाएंगे और दो दो काउंटर बनेंगे, दोनों में अलग अलग तरीके से होगा।
और किसके लिए कौन कौन से हैं वो दोनों अलग अलग काउंटर पोषाहार वितरण के दौरान आंगनबाड़ी केंद्रों पर जो बनेंगे। बाकी पोषण तस्तरियां बनाई जाएंगी, तस्तरियों की साइज क्या रहेगी वो सब बताया है, कितना कितना खर्चा रहेगा वो सब बताया है। और इसके अलावा मैं आपको बता दूं पोषण रंगोली भी कार्यक्रम होंगे, इनकी कुछ बारह अलग अलग थीम भी हमने बता दी हैं जो पोषण रंगोली की थीम बनकर के आई हैं। इन्हीं को लेकर के आने वाले समय में आपको इन्हीं थीमों का इस्तेमाल करना है। बारह पूरी थीम हमने आपको बताई है। रंगोली के अलावा आपका ड्राई टेक होम राशन का वितरण जो है, दो लाभार्थी काउंटर इसके बनेंगे और वितरण की प्रक्रिया क्या है वो सब हमने इसमें पूरा कवर किया हुआ है। गर्भवती धात्री माताओं किशोरियों के लिए अलग काउंटर बनेगा और बाकी छह माह से तीन वर्ष, तीन वर्ष से छह वर्ष ये वाले लाभार्थी के लिए अलग कुपोषित जो और जो अति कुपोषित वाले हैं इन सब इन सब के लिए जो है अलग एक काउंटर बनेगा। बाकी पोषण उत्सव के दौरान जो है ध्यान रखने वाली बातें क्या है वो भी इसमें हमने कवर कर दी हैं। जो जब भी आपका पोषाहार टीएचआर का वितरण होगा उसी टाइम पर आपको कई सारे कार्यक्रम भी वहां पर मनाने होंगे और पूरी प्रक्रिया से गुजरना होगा, फिर पोषाहार का वितरण होगा अगले महीने से। तो इन चीजों का ध्यान रखना। तीन बजे का वीडियो मैं फिर कह रहा हूं जरूर जाकर के देखें। बाकी आपको बता दें ये हमने बहुत मेहनत से भी बनाया है और इसमें आपको एक बात और बताना चाहेंगे, जो आपका आंगनबाड़ी बहन है, कार्यकर्ती बहन रजिस्टर भी अपना बनाएंगी और प्रत्येक माह एक पेज पर कुछ सूचनाएं भी अपना आप जो है आप लोगों को अपने रजिस्टरों में अंकित करनी होंगी। कुछ ये आपको सूचनाएं हमने उसमें बताई है, क्या क्या क्वेश्चन टाइप में है वो आपको हर महीने लिखने हैं और बढ़िया तरीके से बना लेना है। तो इसमें हमने वो सब बताया है जो आप लोगों को पता नहीं है, मैं जानता हूं नहीं पता है, पूरा एक साथ इकट्ठा तीन बजे के वीडियो में बहुत बढ़िया ढंग से हमने समझा दिया। आप चाहो तो आप देख सकते हो, बाकी मर्जी आप लोगों की है। पोषण तस्तरी वस्तरी के बारे में भी बताया। फिलहाल अगले किसी वीडियो में तस्तरी भी हम आपको अच्छी रंगीन कलर में लेकर के चले आएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं दोपहर तीन बजे का वीडियो उत्तर प्रदेश की बहनों के लिए जरूरी है, बाकी सुबह सात बजे और सुबह ग्यारह बजे का सबके लिए जरूरी है। तो वो सब वीडियो को जाकर के जरूर देखिएगा। धन्यवाद दोस्तों।